और एक बड़ी ख़वर आ रही है जैपुर से जहां पर नए घोशित जिलों में जल्द शुरू होगा काम का जुराजे सरकार ने 15 नए घोशित जिलों में लगाए विशेशा अधिकारी जैपुर और जोधपुर के नए जिलों में नहीं लगाए OSD ऐसे में कयास लगे क्या जैपुर और जोधपुर जिलों का नहीं होगा बटवारा जैपुर जोधपुर जिलों के बटवारे पर जनप्रति निदी भी जता चुके है नाराज़ की संभावना है कि अपरी एस्तिती से बचने के लिए सरकार ने नहीं लगाए OSD ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं एहम खबर आ रही है ने गोशित जिलों में जल्द शुरू होगा कामका जुराजिस सरकार ने 15 ने गोशित जिलों में लगाए है विश्रशा दिकारी और जैपुर और जोधपुर के ने जिलों में नहीं लगाए है OSD ऐसे में कयास लगे हैं कि क्या जैपूर और जोदपूर जिलो का बटवारा नहीं होगा क्योंकि जैपूर जोदपूर जिलो के बटवारे पर जन प्रतिनिधी भी नाराज़गी जता चुके हैं और समावना है कि अपने इस्तिती से बचने के लिए सरकार ने नहीं लगाए OSD ये बड़ी ख़बर हम आपको बता रहे हैं एहम ख़बर आपको बता रहे हैं जैपूर से इस वक्त की बड़ी ख़बर आ रही है विष्णू हमारे सही होगी हमारे साथ जुड़ चुके हैं ज़धा जानकारी के साथ था विष्णू अब नए जिलों में अब काम शुरू होगा जल्द क्या फैसला लिया गया है सरकार की तरफ से बिल्कुल आज राजे सरकार ने जो बजट में जोने गोशिट किये थे उनमें ओएजड लगा दिये गए हैं यानि अब वो जल्द काम शुरू होने की तैयारी हैं यहां पर हाला कि नोटिफिकेशन जिलों का जो शिमांकन है वो होने होगा लेकिन इसके पहले कलेक्टर ल से और इसमें अभी 19 जिले मुख्या मंत्री ने यहां पर बजट में गोशिट किये थे उनमें से 15 जिलों में ओएजड लगा दिये गए हैं जयपूर के जो हिस्से किये गए थे इसके अलावा जोटपूर के इससे गए थे उनमें अभी ओएजड दी में इसका मतलब कया से लगाए जा रहे हैं कि इन जिलों को जी चरह जाए जाए है जो जैपूर और जोटपूर है इनको यतावत रखा जा सकता है इस बात को लेकर जो जन प्रतिमी भी हैं उन्होंने भी आक्रोश जाहिर किया था और अपनी राजी सरकार तक पहुंचाए थी बात और इसको सम्म पूरा जावर और दूदू में ओएंसडी लगा दिये गये हैं और अब ये महां जोइन करने साथ भी काम काज सुरू कर देंगे महां इस्ट्रेक्टर बनना है पूरा बिल्डिंग बननी है उनके लिए जमीन देखी जानी है जमीन अगर कहीं कम है तो उसका अधिक्रेंड क तैयारी है विष्णू लेकर यहां पर एक सवाल ये भी है कि जैपूर और जोधपूर के अगर हम बात करते हैं तो जन प्रतिनिद्यों ने यहां पर नाराजगी भी जताई थी सवाल भी उठाये थे बटवारे को लेकर और वहां पर ओसडी भी ने तैनात किये गए तो ऐसे में अब संभावना ये लगती है क्योंकि उनमें लगा है अगर यहां सरकार उनमें लगाती तो संभावता माना जा सकता था कि इनके तुक्रे कर दिये गया यारे जियापूर जोधपूर इनको टुक्रे नहीं हो इसको लेकर बीजेपी और जो संगठन है उनकी और से साबदी सहंगठन जा रहा रहा है वहीं दूसरी और जो परताप सिंग खाठरयावास है राध्य सरकार के मंट्री है उन्होंने विरोध जारी यक्याथा कुलकर और से अलावा अजने प्रतिम लें कहा था कि जयापूर जोधपूर के तुक्डे नहीं करने तिये नहीं होने देने थी और इसको लेकर प्रताप सिंग्हाजर्यावास ने का साफ का आता कि मैं नहीं होने दूबा टुकड़े और संब्रोत्या अब ओएश्डी ने लगा इसलिए ऐसे में यह संब्रोत्या क्यास लगा जा सकते हैं कि यहां जैपूर और जोपूर जो है वो अब यतावत रहेंगे उस जी बहुत शुक्रिया विश्म श्रमा तमाम जानकारी अपटेट हम तक पहुंचाने के लिए